Hello and welcome back. आज हम डिस्कस करेंगे कैसे हम इमेज को अलाइन कर सकते हैं इन MS Word. इमेज को अलाइन करने की जब बात हम करते हैं तो सबसे पहले आपकी इमेज सेलेक्टेड होनी चाहिए। आप picture format tab पे क्लिक करेंगे, अंडर अरेंज ग्रुप आपको ये अलाइनमेंट का ऑप्शन मिलता है यहाँ पे। तो आप जब अलाइनमेंट करते हैं तो या तो आप मार्जिन के रेफरेंस में अलाइनमेंट करते हैं या पेज के रेफरेंस में अलाइनमेंट होता है। तो अगर हम इस ड्रॉप डाउन को क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये सारे ऑप्शंस हैं कि left, right, centre, top, middle कैसे अलाइन कर सकते हैं हम इमेज को। फिर यहाँ पे दो ऑप्शन और होते हैं, align to page and align to margin. अगर हम यहाँ अलाइन टू मार्जिन करें एंड यहाँ पे कोई ऑप्शंस चूज करें तो आप ये देख सकते हैं in with reference to the margin ये पिक्चर चेंज होगी। अगर हम यहाँ पे इसको मिडल पे करेंगे तो यहाँ पे मिडल ऑफ the margin, ये जो हमारी राइट मार्जिन या लेफ्ट मार्जिन है इसके रेफरेंस में अभी हमारी पिक्चर प्लेस्ड है। अगर हम दूसरा ऑप्शन चूज कर align to page and then हम यहाँ पे अलाइन मिडल करेंगे तो भी मिडल पे ही होगी। एंड अगर हम अलाइन राइट करेंगे तो राइट ऑफ the page इस साइड पे आ जाएगी हमारी इमेज। अगर हम अलाइन बॉटम सेलेक्ट करते हैं तो bottom right of the page हमारी इमेज जो है वो अलाइंड है। सिमिलरली हम यहाँ पे अलाइनमेंट गाइड्स यूज़ कर सकते हैं, हम ग्रिड देख सकते हैं, ग्रिड सेटिंग को चेंज कर सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शंस आप ट्राई करके आप देख ले सकते हैं कि कहाँ पे हमारी पिक्चर प्लेस होगी। एंड अदर देन that आप मैनुअली भी क्लिक एंड ड्रैग करके पिक्चर को पोजीशन कर सकते हैं कहीं भी अपने डॉक्यूमेंट में। Hope you found this trick useful. Stay tuned for such videos and thank you for watching.